Hello hello friends, welcome to PVR study. अब मैं राजकुमार आपकी एक के साथ। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, एवरी नाइट आठ बजे से आप लोग देखते हैं आ, ये SUPER TET, CTET, UPTET की एक कंबाइंड क्लास होती है, जिसमें बहुत ही आ, बेसिक से हम लोग पढ़ना शुरू कर दिए हैं और आज पंद्रह दिन लगभग पढ़ चुके हैं आप। आज सोलहवां दिन है। आज आपका एक नया अध्याय होगा जिसका नाम है भिन्न। पहले आप सभी कमेंट करके मुझे ये बताओ, क्या सब कुछ क्लियर आ रहा है? कोई दिक्कत तो नहीं ना? एकदम साफ दिख रहा है ना? सब कुछ ठीक है? चलिए, भिन्न इसको इंग्लिश में बोलते हैं बच्चा फ्रैक्शन। क्या बोलते हैं? फ्रैक्शन। अब देखो फ्रैक्शन होता क्या है, अगर इसकी डेफिनेशन की हम बात करें भिन्न की, तो क्या होती है? भिन्न एक संख्या है जो पूर्ण के किसी भाग को दर्शाती है। जैसे देखिए एग्जाम्पल के लिए मैंने अगर लिखा यहाँ पर तीन बटा पाँच, तो इसका मतलब क्या हुआ आप मुझे ये बताओ, मैं आपको क्लियर करके दिखाता हूँ। देखिए, भिन्न का मतलब है कि एक ऐसी संख्या जो किसी पूर्ण के एक भाग को दिखाती है, किसी पूर्ण के एक भाग को दिखाती है। जैसे देखिए, अगर मान लीजिए कि हमने पांच खानों वाला एक ऐसे डिब्बा बनाया कुछ, यहाँ पे आप इन्हें समझने की कोशिश करो, दो, तीन, चार और पाँच। ये क्या हुआ, ये पांच खानों वाला एक मान लीजिए हमने फिगर बना लिया। तो तीन बटा पाँच का ये मतलब हुआ कि इन पांचों में से तीन, यानी आ, ये फ्रैक्शन कैसे बनेगा, आ, जैसे मान लो हमने दो भाग कलरफुल कर दिया, ठीक है, दो भाग मान लो हमने कलरफुल कर दिया, तो अगर आपसे कोई पूछे कि इसमें का कितना भाग ऐसा है जो कलरफुल नहीं है, तो क्या कहोगे आप? क्या कहोगे? कलरफुल जो नहीं है, जो कलर किया गया उसको नहीं गिनना है। तो देखो कितना नहीं है, एक दो तीन, तीन ना, और टोटल कितना भाग है, पाँच। तो ये हो गई कलरफुल भाग को भिन्न के रूप में तीन बटा पाँच लिखेंगे। अगर हम आपसे पूछें कि इसको भिन्न के रूप में लिखो जितना भाग कलरफुल है उसके अकॉर्डिंग, तो बच्चा दो भाग कलरफुल है दो लिखोगे, टोटल पाँच है इसलिए पाँच लिखोगे, ठीक है। आ, देखो बहुत से बच्चे जुड़े मैं देख पा रहा हूँ, संध्या जी जुड़ी हुई हैं भाई, अनामिका, आसफा परवीन, मुकेश, विनीता यादव, सुधांशु, पंकज। आ, देखिए कुछ बच्चों के कमेंट भी हाइड हो रहे हैं, बच्चे बहुत कम हैं, कोई बात नहीं है, जब टाइम मिलेगा तब देखेंगे। हमारा पढ़ाने का मतलब मैं पढ़ा दे रहा हूँ, ठीक है, हमारा कर्तव्य पढ़ाना है, अब तुम पढ़ो या ना पढ़ो ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है। हाँ चलो, अगर मान लीजिए कि मैंने ये फ्रैक्शन बनाया और इसमें से एक भाग मैंने कलरफुल कर दिया और मैं आपसे पूछूं कि बच्चा ये बताओ इसमें कलरफुल भाग के लिए क्या फ्रैक्शन होगी, आप लोग मुझे सभी बताओ जल्दी से कमेंट करके। संध्या कौशिक जी आप ही बताइए। देखो ये देख के मत टेंशन लिया करो कि बच्चे कम हैं या ज़्यादा हैं, जिनको पढ़ना है वो पढ़ेंगे, ठीक है ना बच्चा, जिनको नहीं पढ़ना है कोई बात नहीं। संध्या जी बिल्कुल बहुत अच्छा जवाब, वेरी गुड। कलरफुल भाग का जो फ्रैक्शन होगा वन अपान थ्री होगा। अच्छा आप मुझे ये बताओ कि बिना कलरफुल भाग का पार्ट कैसे शो करोगे? जितना भाग सादा है, कलरफुल नहीं है, उसको भिन्न के रूप में कैसे दिखाओगे? चलो जल्दी करो सभी बच्चे, देर मत करो बाबू। चलो टाइम नहीं मेरे पास ज़्यादा, मैं थोड़ा सा शेयर करने को सोच रहा था। देखो टोटल <clears throat> अगर मैं बात करूं इसमें कलरफुल भाग की, तो ओनली वन पार्ट कलर है, ठीक है। हाँ टोटल पार्ट कितना बच्चा, तीन है, तो तुम नीचे तीन लिखोगे, ठीक है। और सादा भाग, सादा मतलब जो कलरफुल नहीं है, अगर हम इसकी बात करेंगे बच्चा तो क्या होगा पता है आपको? तब क्या होगा? अरे यार टोटल तीन भाग है, सादा भाग एक दो है तो दो बटा तीन होगा। मतलब जितना कलरफुल नहीं है वो कितना होगा, दो बटा तीन, और जितना कलरफुल है एक बटा तीन। समझ में आया ना भैया? जो भी छात्र जुड़े हैं, अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन ऑन करें। और हाँ, अगर आप पुराने हैं तो भी आप क्लास को लाइक करिए, लाइक तो हर कोई करेगा, नया पुराना। अंकित कुमार जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी। चलिए तो ये हो गए, आगे बढ़ें। तो हम क्या पढ़ रहे हैं आज? भिन्न। हमने भिन्न का मतलब समझ लिया, आखिर भिन्न होती क्या है सीख लिया ना हमने, भिन्न क्या होती है। इसमें किसी को कोई लफड़ा नहीं ना, आप कोई टेंशन नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, एकदम मस्त दिख भी रहा है। चलो <clears throat> अब हेडिंग डालो दशमलव भिन्न, डेसिमल फ्रैक्शन। चलो हेडिंग डालो दशमलव भिन्न, ठीक है। अब यहाँ जोड़ना घटाना नहीं बताएंगे, बच्चे नहीं हो आप। हाँ हेडिंग लिखो दशमलव भिन्न। अंकित कुमार वीडियो थोड़ा बैक करके देख लो बाबू, हाँ वीडियो थोड़ा बैक करके देख लो। चलो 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 भाई, हेडिंग डालो दशमलव भिन्न। क्या लिखोगे? दशमलव भिन्न। मार्कर में मुझे स्याही भरना पड़ेगा ना, भरना पड़ेगा का यार?
एकदम क्लियर है, नो डाउट। पायल जी बिल्कुल आपका कमेंट आ रहा बच्चा। चलो, दशमलव भिन्न क्या होती है? इसको इंग्लिश में डेसिमल फ्रैक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Decimal fraction. Asfa Parveen जी आ रहा समझ में ना? सबको समझ में आ रहा है ना? देखो डेसिमल फ्रैक्शन <clears throat> जैसे मैंने लिखा तीन बटा दस, तो इसको हम लिख सकते हैं जीरो पॉइंट तीन। तो ये क्या हो गई? ये दशमलव भिन्न हो गई। इसकी परिभाषा अगर हम बनाएंगे तो क्या होगा? दशमलव युक्त संख्याओं को जब भिन्न के रूप में लिखा जाता है तो हमें दशमलव भिन्न प्राप्त होती है, जिसका हर हमेशा दस की घात के रूप में ही रहता है। ये बात आप याद रखना, ठीक है, समझ गए ना? जैसे देखिए अंतर समझिए कि कौन सी भिन्न दशमलव भिन्न नहीं है। जैसे मान लो कि मैंने लिखा यहाँ पर फोर्टी फाइव अपान हंड्रेड, इसको हम लिख सकते हैं जीरो पॉइंट फोर फाइव। बेसिक तो आपको पता है इसके नीचे कैसे होता, क्यों होता है, सबको पता है। तो बच्चा ये ठीक है, ये दशमलव भिन्न है। अगर हम लिखें three two five upon ten, इसको हम थर्टी टू पॉइंट फाइव लिख सकते हैं। तो अब मतलब समझो, इसका हर नीचे क्या है? दस की घात में है ना, इसका हर नीचे दस की घात में है, है ना, ये दशमलव भिन्न है। कुछ और भी एग्जाम्पल देख लो। जैसे मान लो अब मैंने लिख दिया यहाँ पे अट्ठारह बटा सात, ये दशमलव भिन्न नहीं है, ठीक है। अगर मैंने यहाँ पर लिख दिया चलो बीस बटा नौ, ये भी दशमलव भिन्न नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके हर में दस की घात के रूप में नहीं आ रहा है। देखो सौ को, हंड्रेड को हम दस की घात दो भी लिख सकते हैं ना, इसको दस की घात वन लिख सकते हैं। हाँ, इसको तुम चाहो तो दस की घात तीन भी लिख सकते हो, लेकिन जब तीन घात करोगे बच्चा तो इसका आंसर ये कुछ अलग होगा, फिर फिर ये पाँच होगा, यहाँ दशमलव होगा, ठीक है। तो ये सभी क्या होती हैं बाबू? ये सभी होती हैं दशमलव भिन्ने। अंतर समझ में आया? जल्दी बोलो यस। वो भिन्न जिसका हर दस की घात के रूप में होता है वो दशमलव भिन्न कहलाती है। ये सभी दशमलव भिन्न नहीं है। जैसे अगर ऐसे ले लो, ऐसे ले लो, ये भी क्या है? ये भिन्न तो है लेकिन दशमलव भिन्न नहीं है, क्योंकि इनका जो हर है नीचे की गिनती है वो दस की घात के रूप में नहीं आ रहा है। दशमलव भिन्न के और कुछ एग्जाम्पल देख लो। देखो समझो, बहुत ही डिटेल में हम समझाना चाहते हैं, क्योंकि TET CTET SUPER TET में इससे बड़ा कुछ ज़्यादा आता नहीं है, आता इतना है। हाँ देखिए समझिए, जैसे मैंने लिखा 9570, इसको अगर हम लिख दें 10,000, तो ये क्या है? <clears throat> इसका हर 10 की घात के रूप में है। बोलो है कि नहीं? है ना बाबू, 10 की घात के रूप में है ना इसका हर। आ, मैं वीडियो खुद देखता हूँ कैसे दिख रहा है। संध्या बताओ क्या आएगा। घात के रूप में है ना इसका हर। आ, मैं वीडियो खुद देखता हूँ कैसे दिख रहा है। संध्या बताओ क्या आएगा। चलो ठीक है, तो इसका हर 10 की घात के रूप में है, है ना। हम इसे लिख सकते हैं 9570 अपान, देखो चार घात चार जीरो है तो इसे चार घात लिख सकते हो, लिख सकते हो ना बाबू, लिख सकते हो ना भैया। तो फाइनल में चार अंक पे दशमलव लगाओगे तो ये 9570 हो जाएगा। यानी ये क्या है, ये दशमलव भिन्न है, ये डेसिमल फ्रैक्शन है। इधर थोड़ा मैं और शो कर देता हूँ, चलिए अब कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या है, दशमलव भिन्न है। लेकिन एक एग्जाम्पल इधर जो है ये सभी दशमलव भिन्न नहीं है, there are no decimal fraction. अच्छा, कुछ लोग कह रहे होंगे कि दशमलव भिन्न बहुत हाई फाई होती है, हाँ दशमलव भिन्न बहुत हाई फाई होती है, तो ऐसी बात नहीं है। देखो इधर साइड समझो, इधर साइड समझो, जैसे मान लो 3700 ऐसे उनतीस, ठीक है। अब इसे समझिए, अगर हमने इसे 438 लिखा, ये दशमलव भिन्न नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसकी जो घातें हैं वो 10 की घात के रूप में ऐसे नहीं बनेंगी। बनेंगी बोलो? नहीं बनेगी ना, तो ये दशमलव भिन्न नहीं है। ये क्या है, दशमलव भिन्न है। अगर यहाँ पर हम लिखें <clears throat> मान लो 9 8 3 2, नीचे हम लिख सकते हैं 16, लिख सकते हैं ना। अब 16 को बच्चा आप लिख सकते हो nine eight three two upon two का पावर 4। तो ये क्या हुआ भाई, ये क्या बना फिर, ये 2 का पावर 4 हो गया। ये 10 के पावर के रूप में आ रहा है, नहीं आ रहा है ना, 10 की घात के रूप में नहीं आ रहा, सो ये क्या है, दशमलव भिन्न नहीं है, ये दशमलव भिन्न है। अगर एक एग्जाम्पल और ले लो, मान लो हमने लिख दिया 8 7 3 1, यहाँ पर मैंने लिख दिया 1000, तो इसे हम लिख सकते हैं 10 की घात 3, मतलब कि ये क्या है, दशमलव भिन्न है। ठीक है, ये दशमलव भिन्न है, ये दशमलव भिन्न नहीं है। जी भैया देखो हमारी तबीयत बिल्कुल सही है। और पायल सवालवार जी और पवन राज, बच्चा ब्लॉक वाला काम करोगे तो ब्लॉक हो जाओगे, क्योंकि यहाँ पे देखो बाबू क्लास चलती है तो जो पढ़ा रहे हैं उसको अगर देखोगे तो ठीक है, अगर तुम अपना क्वेश्चन डंडा करोगे तो हम क्या करें, इसको ना पढ़ाएं, क्योंकि इसको देखने वाले तो और लोग होंगे, ढेर सारे लोग होंगे, वो क्वेश्चन तो सिर्फ तुम्हारा ही होगा, है ना, ये वजह होती है। चलिए इसको लिख लीजिए। क्वेश्चन पूछने के लिए आपको PVR study ऐप में कोर्स लेना होता, फिर वहाँ से आप पूछ सकते हो।
ठीक है, समझ रहे हो ना? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, जल्दी इसको लिखिए। हरिकेश यादव जी गुड इवनिंग भैया, गुड इवनिंग। ये साइलेंट मुझे करना पड़ेगा फ़ोन। चलो ओके, अब अगला टॉपिक आप लिखो इसमें, दशमलव भिन्न के बाद हम लोग पढ़ेंगे दशमलव संख्या का भिन्न में बदलना। क्या लिखोगे? दशमलव संख्या का भिन्न में बदलना। अभी तक तो आप भिन्न से दशमलव में बदल रहे थे ना, अब लिखो दशमलव संख्या का भिन्न में बदलना। हेडिंग लिख लिए, सभी लिख लिए ना? बोला करो तो मजा आती ना, नहीं बोलते हो तो बहुत गंदा लगता है। चलो अगला हेडिंग लिखो, दशमलव संख्या को भिन्न में बदलना। ठीक है, देखिए जब कभी-कभी हम वीडियो देते हैं तो बच्चे देखना नहीं चाहते हैं, पता नहीं कौन सी मुसीबत होती है उनको। दशमलव संख्या को भिन्न में कैसे बदलते हैं, देखिए कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से हम आपको बताएंगे। जैसे कोई भी संख्या अगर दी गई है, मान लेते हैं कुछ यहाँ पर है हमारे पास में, आप ध्यान दीजिए इन्हें, ठीक है भाई। आशीराज बच्चा पढ़ना है तुमको कि नहीं पढ़ना है ना बाबू? पढ़ना है तो पढ़ाई पे ध्यान दो। थ्री टू और पॉइंट यहाँ पे फाइव, ये क्या है? एक दशमलव संख्या है ना। इसको भिन्न के रूप में कैसे लिखोगे सोचो। एक नंबर मान लो मैंने और लिख दिया 98, ये 9.8 है। इसको भिन्न के रूप में कैसे बदलोगे सोचो और बताओ। चलो जल्दी से फटाफट गेस करिए और बताइए कैसे करोगे। देखो सिंपल है, वेरी सिंपल है तरीका, मेथड सब आपको पता है, हाँ सबको पता है। पहले जो भी गिनती लिखी गई है उसको हम लिख लेंगे, वैसे लिख लेंगे जैसे भी वो लिखी गई है, उसमें कुछ भी चेंजिंग नहीं करनी है, ठीक है ना, इतना ठीक है। तो हम ये नंबर लिख लेंगे थ्री टू फाइव। उसके बाद यहाँ पे दाहिनी साइड से वन डिजिट पे पॉइंट लगा है, तो हम क्या करेंगे, नीचे वन के बाद वन जीरो लगा देंगे, बस ये क्या हो गया, दशमलव के रूप में हो गया, ठीक है। संध्या सिंह जी बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका, वेरी गुड। रमेश बघेल, मोहिनी बिल्कुल करेक्ट।
दूसरे में क्या करोगे बच्चा, नाइन एट और नीचे क्या करोगे वन जीरो, वन के बाद एक शून्य लगा दोगे, ठीक है। इतना क्लियर है ना। तो ये तो हो गए आपके। इसके बाद कुछ लोग सोच रहे होंगे कि क्या नीचे सब में दस ही कर देते हैं, ऐसे तो नहीं है कि सब में दस कर देते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर अगर हमने लिखा है zero point seven nine two, तो इसमें क्या करेंगे पता है आपको, इसमें क्या करेंगे देखो समझो, ये नंबर पूरा लिख लोगे सेवन टू और नाइन टू है ना, चलो सेवन नाइन टू लिखो, सेवन नाइन टू। उसके बाद में नीचे देखो एक दो तीन, पीछे से गिनो तीन अंक पे दशमलव है तो एक लिखने के बाद तीन शून्य लगाओगे। ये क्या हो रहा है, ये दशमलव भिन्न आ रही है। संध्या जी गलत है आपका आपकी बार, वहाँ पे आप ध्यान दो अगर तो कुछ और लिखा गया भैया। देखो वहाँ पे क्या लिखा है, अरे यार एक दो तीन अंक पे दशमलव है तो नीचे तीन शून्य नहीं बढ़ाओगे क्या? हाँ, एक अंक पे दशमलव होता था तो एक शून्य लिखते थे ना, तीन अंक पे है तो तीन शून्य लगाओगे। ये हो गया आपका दशमलव भिन्न से किसमें बदलना, दशमलव का भिन्न में बदलना। अब और बताओ क्वेश्चन नेक्स्ट, मान लो कि ये इतना नंबर लिखे गए हैं, यहाँ पे पॉइंट है, इनको बताओ। चलो जल्दी करो सभी बंदे करें भाई फटाफट, जल्दी करिए, सभी करेंगे। इनको भिन्न के रूप में बदल के दिखाइए, जल्दी बताइए। ऋषभ वर्मा आप भी बताओ। चलो इसके बाद सभी बच्चे अगला हेडिंग डालेंगे। अगला हेडिंग क्या कह रहा है वो भी देख लो। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट हेडिंग है बच्चा। हाँ, दशमलव भिन्न को दशमलव संख्या से भाग करना, लिखो जल्दी करो। दशमलव भिन्न को दशमलव संख्या से भाग करना, चलो जल्दी करो। दशमलव भिन्न को दशमलव संख्या से भाग करना, ठीक है। चलिए जल्दी करिए, लिखो लिखो जल्दी करो। अगला हेडिंग, मैंने दो तीन हेडिंग मिटा भी दिया है। दशमलव भिन्न को दशमलव संख्या से भाग। हाँ ठीक है ना, सब क्लियर है ना बच्चा, इतना कर लोगे ना। चलो हेडिंग डाल दिए, दशमलव भिन्न को दशमलव भिन्न से भाग करना। दशमलव संख्या या दशमलव भिन्न लिख लो, ज़्यादा बेहतर रहेगा। आ, इसमें कुछ जो भी एग्जाम्पल हैं उन्हीं के माध्यम से हम करेंगे। यहाँ पे भी भिन्न लिख लो, ज़्यादा बेहतर रहेगा। दशमलव भिन्न को दशमलव भिन्न से भाग। जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल है पहला, यहाँ पे लिख लो, मान लो टू थ्री पॉइंट वन फाइव, यहाँ पे है जीरो पॉइंट जीरो फोर। इनको क्या करना भैया, हमें भाग करना है। आप मुझे इसका आंसर बताओ क्या होगा, जल्दी करो सभी बच्चे, कितना आएगा? ऋषभ, असिराज, रमेश, आशीष, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। देखो भाई, पहले तो ये देखोगे ऊपर नीचे दो दो अंक पे दशमलव है ना, दो अंक पे नीचे है, दो अंक पे ऊपर है, बराबर अगर है तो इसको बिना कुछ करे आप ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे बस, मतलब दशमलव हटा दो, बाकी सारे जो है गिनती उनको लिख दो, अगर बराबर बराबर अंक पे है तो, है ना। संध्या जी आपका इंटरनेट धीमा चल रहा है, संध्या सिंह आपका इंटरनेट धीमा चल रहा है, इस वजह से आपको बराबर क्लियर नहीं दिख रहा है, ठीक है। अब देखो आगे, आगे देखो, अब क्या करोगे, अब क्या करोगे, अगर थोड़ा सा अलग तरीके का हो गया तब देखो, आ, एकदम बेसिक से बता रहा हूँ। जैसे मान लो इसी में ऐसे है, ये तेईस है, हाँ ये पंद्रह है, ये दशमलव मान लो यहाँ लगा है अब की बार, और यहाँ पे तो वहीं लगा है भैया, ये ऊपर एक अंक पर है, नीचे दो अंक पर है। हमें पता है कि अगर बराबर बराबर होता तो हम दशमलव हटा देते, लेकिन नीचे दो अंक पे है तो हम क्या करेंगे, दशमलव हटाएंगे, लेकिन एक अंक दशमलव इधर साइड आ जाएगा, ऊपर का एकदम से हट जाएगा, ये चीज़ होगा, ठीक है। दशमलव चूंकि इधर को ही भागता है, नहीं तो एक काम कर लो, एक काम ये कर लो, दोनों मेथड बता दे रहा हूँ। पहले तो आप ये कर सकते हो, इसको यहाँ से दशमलव हटा दो पूरी तरह से, यहाँ पे दो अंक पे था, चूंकि ऊपर ऐसे समझ लो यार, नीचे दो अंक पे, ऊपर एक अंक पे, दो में से एक गया एक, ये किस में आएगा एक, ये एक अंक पे नीचे लगा रहेगा तो जीरो पॉइंट फोर हो जाएगा, ठीक है। बाद में फाइनल में क्या करोगे, नीचे एक अंक पे दशमलव है तो ऊपर एक जीरो बढ़ा दोगे, इसको ख़त्म कर दोगे, ठीक है। तो फाइनल में आपका ये आ जाएगा, क्या आएगा, तेईस पंद्रह, ऊपर जीरो नीचे चार, बस।
ये भी क्या है, एक तरीका है, ठीक है। समझ में आ रहा ना? लिख लो, जल्दी करो, फटाफट करे रहो, देर ना करो। हाँ ठीक है ना भैया, समझ में आ रहा ना? सभी को मस्त दिख रहा है ना? चलिए ये सब हो गए। इसका एक दूसरा पहलू और है, वो क्या है वो भी देख लो यहीं से। इसका एक दूसरा पहलू भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए मैं क्वेश्चन भी करवाऊंगा, अभी पहले ये बेसिक कंसेप्ट इनसे रिलेटेड है, इनको आप कर लो, जिससे कि आप क्वेश्चन को इजीली हल कर सकें, ठीक है। आ, क्योंकि जल्दी जल्दी से क्वेश्चन करवा देना ही कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपको कंसेप्ट नहीं आते हैं तो कोई भी ट्रिक किसी भी बच्चा को याद नहीं रहती है, सब ट्रिक फ्रिक भूल जाता है, याद रखना ये चीज़। हाँ, तुमको कुछ याद नहीं रहेगा, कॉन्सेप्ट याद करे रहोगे तभी अच्छा लगता है। देखिए दूसरा मेथड मैं बता दे रहा हूँ, ऊपर साइड में देख लो आप लोग। टाइम तो ज़्यादा नहीं है मेरे पास, लेकिन फिर भी मैं बता दूंगा। देखो फाइनल में जैसे ये लिखा था टू थ्री वन और पॉइंट फाइव, नीचे था जीरो पॉइंट जीरो फोर। आप एक मिनट के लिए ये मानो कि नीचे सिर्फ दशमलव, सॉरी ऊपर सिर्फ लगा, नीचे नहीं लगा। अगर सिर्फ ऊपर लगा होता तो हम एक अंक पे दशमलव है, नीचे ऊपर दस से गुणा करते हैं, ये तो तुमको पता है। लेकिन इसमें कंफ्यूजन टेंशन की बात ये है, मैं ट्राई कर रहा हूँ, देखो इस तरह से होता है कि नहीं होता, ध्यान देना। नीचे भी दो अंक पे लगा है तो इसके लिए भी हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे सौ से गुणा करेंगे, ये ये सिस्टम जाके बनेगा। फिर फाइनल में जो भी आएगा तुम लिख सकते हो, इसको लिखो तेईस पंद्रह तीन जीरो, नीचे लिखोगे जो भी चीज़ें लिखी हैं उनको लिख लो पूरा पूरा, जीरो जीरो फोर, इधर साइड भी तीन जीरो, ठीक है। नीचे बच्चा दो अंक पे दशमलव है बाबू, दो अंक लगा दोगे तुम, ये दो अंक लगा दोगे, ऊपर एक अंक पे दशमलव था तो एक अंक लगा दोगे, ठीक है। फाइनल में आपको ऊपर तेईस पंद्रह दो जीरो मिलेगा, नीचे आपको चालीस मिलेगा। बोलो मिलेगा ना? हम एक जीरो से एक जीरो और भी काट सकते हैं और फिर लिख सकते हैं तेईस पंद्रह जीरो और ये चार। बोलो यही चीज़ तो मैंने नीचे किया था ना, नीचे मैंने यही उत्तर तो लाया था। तो ये भी एक मेथड है, ऐसे भी आप कर सकते हो। आप एक मिनट के लिए ये सोचोगे कि सिर्फ ऊपर दशमलव लगा है नीचे नहीं लगा है, तो उसके लिए हम अगर एक अंक पे दशमलव है तो नीचे ऊपर दस से गुणा किए, फिर नीचे भी लगा है दो अंक पे तो इसके लिए हमने ऊपर नीचे सौ से गुणा किया, सबका कर लिया, बस हो गया आंसर। है ना कितना आसान। आप सभी इसको लिख लीजिए, याद रखिए ये क्लास PVR study 2.0 channel पे एवरी नाइट आठ बजे से चलती है।
ठीक है, आठ बजे से चलती है। पायल जी देखिए तीन सौ साठ नहीं, आप लोग अगर सात सौ बीस पिक्सल करेंगे तो एकदम बेहतर दिखेगा, क्लीन एच डी क्वालिटी होता है। ठीक है, सात सौ बीस पिक्सल पे करके देखा करिए, एकदम मस्त दिख रहा है, नो डाउट नो टेंशन। ठीक है संध्या सिंह, आपको तो पता है ना सब कुछ, आप काहे को परेशान हैं, क्वालिटी चेंज कर लीजिए, एकदम अच्छा दिख रहा है। अभी आपका D F L R camera भी आ रहा, हमारी कोशिश है नए साल के पहले ही आ जाएगा वैसे, और फिर आपको कुछ दूसरे ही एहसास होंगे। हाँ, और वो D F L R camera आएगा ना तो और एकदम बेहतर दिखेगा, लेकिन उसके लिए आपको आपका इंटरनेट तो चाहिए, बिना इंटरनेट के आप नहीं देख पाओगे। इंटरनेट नहीं रहेगा तो आपको यूट्यूब ऑटोमेटिक दिखाता है ना क्वालिटी, तो अगर इंटरनेट धीमा रहता है तो ये ब्लर दिखाता है, इंटरनेट तेज रहता है तो क्लियर दिखाता है। लेकिन आप इंटरनेट धीमा है तब भी क्लियर देख सकते हो, उसके लिए सेटिंग चेंज करना होगा। देखो स्क्रीन पे हम टच करेंगे, देखिए मैं बता रहा हूँ कैसे करते हैं। स्क्रीन पे टच करोगे, ऊपर देखो तीन बिंदी आती है, ऐसे नीचे ऊपर तीन बिंदी होगी, उस पर टच करोगे, जैसे टच करोगे बच्चा ऑप्शन खुल जाएंगे, report, quality, caption, playback speed. तो तुम क्वालिटी पे क्लिक कर दोगे, यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा ऑटो, ऑटो एक सौ चालीस पी, दो सौ चालीस पी, तीन सौ साठ पी, चार सौ बीस पी, सात सौ बीस पी। तो तुम क्या करोगे, सात सौ बीस पी पे कर लोगे तो एकदम क्लियर दिखेगा। लेकिन अगर इंटरनेट धीमा है तो वीडियो रुक रुक के चलेगा, ठीक है, इंटरनेट धीमा है तो वीडियो रुक रुक के चलेगा, फिर तो दोनों में से एक ही मिलेगा, या तो इंटरनेट तेज रहेगा तो आपको क्लियर भी दिखेगा, वीडियो भी चलेगा, इंटरनेट धीमा रहेगा तो आपको क्लियर अगर देखोगे तो वीडियो फंसेगा। तो आज की क्लास यहीं पे खत्म होती है। रात्रि के नौ बजे से हम PVR study Allahabad channel पे फिर से लाइव आएंगे, आप लोग जरूर आना PVR study Allahabad channel पे। आज आप बेसिक math पढ़ेंगे, क्योंकि चार दिन हम लोग बेसिक पढ़ने वाले हैं। उसके बाद नए महीने से एक तारीख से थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर की नई बैच होगी डीएलएड वालों की। आज बेसिक math होगी, सभी आना। हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। लेकिन ये आज के लिए है बात, आज कितना डेट है, आज छब्बीस सत्ताईस नवंबर है ना, तो ये छब्बीस सत्ताईस नवंबर के लिए है, बाद में देखोगे तो नहीं।